अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back my YouTube channel Firdosh boutique. Viewers, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए सवा मीटर में से कुर्ती बनाना, जिसकी लेंथ हमारी थर्टी नाइन इंच होगी, यानी उनतालीस इंच। ये देखिए, ये मैंने लंबाई वाले पार्ट का सवा इंच लिया है, जो मैंने टू लेयर में किया हुआ है। ये देखिए, अब इसमें से हम फोल्ड करेंगे चौड़ाई वाले भाग में से। ये देखिए, इस तरह मैंने चौड़ाई वाले भाग में से इसको फोल्ड कर लिया है। ये देखिए, ये हमारा खुला भाग है और फिर हम इसको इस तरह फोर लेयर में फोल्ड करेंगे। व्यूवर्स, इसमें ये ध्यान रखना है कि जो हमारी फोल्डिंग होगी वो खुले भाग की साइड से होगी। ये देखिए, अब हम इसमें जो मैं चौड़ाई नाप रही हूँ, मेरे को जो तैयार चाहिए वो बारह इंच चाहिए। मैं इसमें बारह इंच से फोल्ड करूँगी इस तरह। ये देखिए, हम चौड़ाई नाप कर इसको फोल्ड कर लेंगे। अब हम इसमें लंबाई नापेंगे। लंबाई जो होगी हमारी थर्टी नाइन इंच होगी, यानी कि उनतालीस इंच। दो इंच इसमें अंदर फोल्डिंग के लिए होगा। ये देखें, इस तरह हम इसमें दोनों साइड निशान लगाकर इन निशानों को मिला लेंगे। ये हमारी थर्टी नाइन इंच की चौड़ाई लंबाई है। अब देखिए व्यूअर्स, जो हमारी लंबाई है उसके हम थ्री पार्ट्स करेंगे। पहला पार्ट्स हमारा थर्टीन का, सेकंड हमारा ट्वेंटी सिक्स यानी तेरह और छब्बीस इंच का होगा। इधर भी हम इसी तरह निशान लगा लेंगे। ये देखिए, और फिर उधर भी हम इसी तरीके से निशान लगाएंगे। ये हमारे निशान तीनों कंप्लीट हो चुके हैं। अब व्यूअर्स, हम इसमें ऊपर के निशान लगाएंगे। ये हम गले का जो निशान लेंगे वो ढाई इंच है। हमारा जो शोल्डर कट है वो थर्टी थ्री इंच है और जो हमारा आर्म होल्स है वो हमारा सेवन इंच है। इस तरीके से हम इस निशान को मिला लेंगे और फिर जो हमारी चौड़ाई वाला पार्ट है वहाँ से इस निशान को मिलाकर आधा इंच का निशान लगाकर इसको गोलाई की शेप देंगे इस तरह। और व्यूअर्स, जो हम इसमें गला बनाएंगे वो हमारा पीछे का फोर का होगा और आगे का हम फाइव का बनाएंगे, लेकिन हम मैं इसका गला तब बनाऊंगी जब इसकी stitching करूंगी। अब हम इसमें जो हमारा शोल्डर कट है वो आधा इंच का निशान लगाकर इस तरह हम इसमें कट लगाएंगे। ये देखें, अब हम इसमें फिटिंग का नाप लेंगे। तो जो हमारा चेस्ट का नाप है वो थर्टी सिक्स है, जिसका वन पार्ट होगा हमारा नाइन इंच और टू इंच इसमें एक्स्ट्रा होगा। ये हम इलेवन पर लगाएंगे। जो हमारा कमर का नाप होगा वो थर्टी टू है, तो इसका वन पार्ट एट इंच और टू इंच एक्स्ट्रा। हिप का नाप हमारा चालीस है, तो जिसमें इसका वन पार्ट टेन होगा और टू इंच एक्स्ट्रा। इस तरीके से हम इसके तीनों निशानों को मिला देंगे। ये हमारा कटिंग का निशान है इस तरह, ये देखें, और ये हमारा stitching का निशान है, ये देखिए। और ये हम नीचे जो पल्लू को फोल्ड करेंगे उसका निशान है। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। जो हमारा कटिंग का निशान था उससे हम इस पर कटिंग कर देंगे, जो हमने टू इंच एक्स्ट्रा लिया था इस तरह।
ये देखें, अब हम इसके आर्म होल की कटिंग करेंगे। जो हमने निशान लगाया था उसी से हम इस आर्म होल की कटिंग कर देंगे। और ये हमने जो शोल्डर में आधा इंच का कट दिया था वो उसकी कटिंग करेंगे इस तरह। यहाँ पर हम गले के निशान के गुटके लगा देंगे। और अब हम जो आगे का हमारा आर्म होल है उसमें हम आधा इंच का निशान लगाएंगे इस तरह, और फिर इसमें गोलाई की शेप देंगे। ये देखें, ये हमने ऊपर की वन लेयर उतारने के बाद बीच में जो हमारी टू लेयर है उस पर निशान लगाकर कटिंग कर देंगे। ये देखिए इस तरह। तो वीवर्स, हमारी ये कुर्ती की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसमें बाजू की कटिंग करेंगे। बाजू की कटिंग करने के लिए जो हमारी साइड में बंद भाग वाला कपड़ा बचा था उसमें हम इसमें कटिंग करेंगे बाजू की। ये देखिए, हमें जितनी लेंथ चाहिए उसके अकॉर्डिंग हम इसको फोल्ड कर लेंगे इस तरह। ये देखिए, ये हमारा फोर लेयर में है। अब हम इसमें नाप कर देखेंगे हमारा आर्म होल कंप्लीट आ रहा है क्या। तो ये हमारा सेवन इंच आ रहा था और आगे हमारी लंबाई भी कंप्लीट है सोलह इंच। और फिर हमारे ये आगे की बाजू का ये जो साढ़े पाँच होता है वो भी कंप्लीट है। इसका मतलब हमारी जो stitching का कपड़ा है वो कंप्लीट है, लेकिन हमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा जो होगा वो हमें इसमें जॉइंट करना होगा। तो ये देखिए, ये हमारी stitching का निशान है। हम देख लेंगे कि जो हमारी नीचे की लेयर है वो भी इसके बराबर है क्या। ये देखिए, अब हम इसको आगे के जो कपड़ा है इसको हम कटिंग कर देंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को ये जो इसमें साइड में है उसको भी कटिंग कर देंगे। अब हम इसमें साइड में जो कपड़ा हमें जॉइंट करना होगा एक्स्ट्रा के लिए टू इंच, तो वो हम इसमें जॉइंट करेंगे इस तरह। इसकी मैंने फोर लेयर कर ली है और इसमें हम इस तरह इसको जोड़ेंगे। आगे की साइड में भी हम इसी तरीके से इसकी चार तह कर कर इसके आगे जॉइंट कर देंगे इस तरह। लेकिन वीवर्स, ये मेरे को जॉइंट नहीं करना क्योंकि मैं इसमें डिज़ाइन बनाऊंगी, तो मैं सिर्फ पीछे की साइड का ये जॉइंट करूंगी। अब हम इसमें आर्म होल नाप कर देखेंगे तो ये देखिए हमारा सेवन कंप्लीट और टू इंच एक्स्ट्रा आ रहा है। अब हम इसको यहाँ पर आधा इंच के शेप लेकर आर्म होल की कटिंग कर देंगे इस तरह, और यहाँ से हम बाजू की कटिंग की शेप देंगे। और ये हमारी फोर लेयर में था तो ये जॉइंट था, हम इसको अलग कर लेंगे। वीवर्स, ये जो हमारे कतरन है जो हम इसमें जॉइंट करेंगे ये चारों बाजू में यानी चारों पार्ट में जॉइंट होगी, दोनों बाजू में। अब यहाँ से नीचे से भी हम इसको अलग कर लेंगे। ये देखें, अब जो हमारे मुड्ढे की कटिंग है आधा इंच की, वो हम इसे जॉइंट करने के बाद देंगे।
व्यूअर्स, आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे comments करके ज़रूर बताना और मेरी वीडियोस को like करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.